Hello Dear Students, आज के इस लेक्चर में हम मैथ्स सेमेस्टर टू का FYBCom का मैथ्स का यूनिट वन डिस्कस करने वाले हैं। तो इसका एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को Subscribe कर कर बेल आइकन बटन को प्रेस कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। वीडियो को लाइक करना एंड शेयर करना नहीं भूलना है। डियर स्टूडेंट्स, मुझे पता है काफ़ी स्टूडेंट्स जो है जिन्होंने इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं लिया था उनके लिए जो मैथ्स है वो डिफ़िकल्ट उनको फील होता है, बट ऐसा नहीं है। जो FYBcom में जो आप लोगों को मैथ्स है वो इजी ही है कंपैरेटिव टू इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का, क्योंकि इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के कॉम्बिनेशन यहाँ पे है और यहाँ पे जो टफ टफनेस है वो कंपैरेटिवली कम है, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। सेमेस्टर वन आई होप आप सबका क्लियर हो गया होगा मैथ्स का। सेमेस्टर टू में जो सबसे पहला जो यूनिट है यूनिट वन, उसमें से ट्वेंटी फाइव मार्क्स, ट्वेंटी मार्क्स का सॉरी कंटेंट जो है पूछा जाता है ट्वेंटी मार्क्स का, तो वो सेक्शन वन के अंडर में आता है। सेक्शन वन जो है ट्वेंटी मार्क्स का, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फोर्टी मार्क्स का सेक्शन। सेम जो पैटर्न हमने सेमेस्टर वन में किया था सेम पैटर्न यहाँ पर है। uh, मुझे पता है कि काफ़ी टाइम से आप लोगों के लिए मैथ्स का वीडियो मैंने नहीं लगाया, कंटेंट्स मुझे uh, पता है, uh, लेकिन uh, मैं टाइम मैनेज नहीं कर पा रही हूँ because जॉब के साथ फिर पेपर करेक्शन कॉलेज के एंड ऑल बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। फिर भी कोशिश करते रहती हूँ कि बीच बीच में जो लोग मुझसे जुड़ गए हैं उनके लिए मैं थोड़ा सा एफर्ट्स जो है वो डाल दूँ। तो यहाँ पर सेक्शन वन में जो है क्वेश्चन वन, जिसमें आपको फाइव मार्क्स के फाइव मार्क्स ईच क्वेश्चन, सब क्वेश्चंस का जो है आपको each question will be of five marks, तो ट्वेंटी मार्क्स का आपको अटेंड करना है। तो ये ट्वेंटी मार्क आप पूरे के पूरे खींच सकते हो। तो इसके लिए मैं आप लोगों को हेल्प करने वाली हूँ ताकि आपका सेमेस्टर टू भी आप फटाफट क्लियर कर लें, आपको एटी के टी वाला टेंशन ना आए। आ, बस इतना ही आपको करना है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। मैं ए टू जेड सम्स नहीं करा पाऊंगी, लेकिन आपको कॉन्सेप्चुअल जो बेस जो लर्निंग है वो आपको एक बार मिल गई, आपको प्रैक्टिस आप अपने आप से सम्स की प्रैक्टिस कर सकते हैं, डिफिकल्ट नहीं है। एंड सेक्शन वन फोर्टी मार्क्स का आता है, तो पहले हम उसमें से क्वेश्चन नंबर वन की तैयारी करेंगे। um, जितना होगा उतना एग्जाम्पल्स मैं आप लोगों के लिए सॉल्व करने की कोशिश करूंगी, डिफिकल्ट नहीं है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। जो सेक्शन uh, वन में पहला क्वेश्चन जो आता है it is based on the आपके डेरिवेटिव्स एंड इट्स एप्लीकेशन पे बेस्ड है, डेरिवेटिव्स एंड एप्लीकेशंस पे बेस्ड है। अभी डेरिवेटिव्स uh, क्या होता है, uh, इसका मीनिंग क्या है, तो यहाँ पर डेरिवेटिव्स मतलब rate of change, it's a rate of change of unknown function. Unknown function मतलब जिस फंक्शन को हम जानते नहीं हैं उस फंक्शन को हम आउटपुट को निकालने की कोशिश करते हैं। एंड ये आउटपुट किसके कॉन्टेक्स्ट में निकाला जाता है, विथ रेस्पेक्ट टू what. तो यहाँ पर विथ रेस्पेक्ट टू जो नोन फंक्शन है, नोन फंक्शन के रेस्पेक्ट में हम अननोन फंक्शन को फाइंड आउट करते हैं। मतलब हमें जो इनपुट रिसीव होता है, इनपुट जो है हमारा इनपुट फंक्शन, उसके हेल्प से हम आउटपुट फंक्शन फाइंड आउट करते हैं। That is called as the derivative, उसे हम डेरिवेटिव बोलते हैं। अभी इतना मुझे थोड़ा सा डिटेल में जाने की इसलिए जरूरत है कि जिन्होंने इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं लिया था तो उनको कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा समझना जरूरी है कि अभी यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं और इसका जो यूजेस है वो कहाँ कहाँ पर है। तो ये जो डेरिवेटिव्स हैं इसका बहुत सारे केसेस में हम यूज़ करते हैं, जैसे quantity of a commodity supplied in the market, demanded in the market, then cost of production वगैरह फाइंड आउट करने के लिए ये जो डेरिवेटिव्स है, एप्लीकेशंस है फंक्शंस के, वो हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर ये जो rate of change of unknown function, मतलब this function is nothing but the dependent function. ये जो फंक्शन होगा y, here we can say that y is dependent, y dependent है on what, x पे डिपेंडेंट है, क्योंकि x जो है वो इंडिपेंडेंट फंक्शन है, इनपुट फंक्शन है जिसे हम जानते हैं। सो इंडिपेंडेंट फंक्शन के हेल्प से हम डिपेंडेंट uh, फंक्शन की वैल्यू जो है वो फाइंड आउट करते हैं, that is derivative and it is written as d y by d x. हम इसको जो लिखते हैं वो d y by d x form में लिखते हैं, d y by d x, और इसे डेरिवेटिव फंक्शन ऑफ एक्स भी इस तरीके से भी लिखा जाता है, derivative function of x, f dash x कर कर भी हम, हाँ, यहाँ पर पावर में ये जो वन जैसे दिखाई दे रहा है ये एफ डैश एक्स, ये डेरिवेटिव का साइन है, डेरिवेटिव फंक्शन ऑफ एक्स। ठीक है, यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स हम बाद में uh, आगे जाकर हम demand function, expenditure functions and cost of change, rate of change in cost, वो सारे के सारे जो डेरिवेटिव फंक्शंस हैं हम स्टडी करने वाले हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट uh, करेंगे formula ऑफ डेरिवेटिव्स। तो क्या है डेरिवेटिव्स के फॉर्मूलाज क्या है, तो यहाँ पर आप लोगों को कुछ स्टैंडर्ड फंक्शंस है, स्टैंडर्ड फंक्शन से उनको समझने की जरूरत है। तो formula ऑफ डेरिवेटिव्स, देखिए वीडियो को लास्ट तक आपको देखना है, कॉन्सेप्ट्स को समझना है। ये एक सिंगल वीडियो आपने देख लिया तो आपको ये जो डेरिवेटिव्स चैप्टर्स है उसमें टेन मार्क्स का तैयारी तो आपका हो जाएगा, जो कि simple formula based derivatives question है, जो economically demand function and supply function और उनसे रिलेटेड ये सिंपल है, जस्ट आपको मैथमेटिकली आपको सॉल्व करना है। formula ऑफ डेरिवेटिव्स, तो सबसे पहले y is equals to c। अभी यहाँ पर ये c क्या है, आप बोलोगे मिस y c के इक्वल है, तो what is c? c is nothing but a constant function. ये क्या है? C is कांस्टेंट, ये कांस्टेंट है। तो कभी भी डेरिवेटिव्स में जब भी आपको कांस्टेंट आया, कांस्टेंट, अ, दिया है, कांस्टेंट मतलब अभी आपको वो एग्जाम्पल भी मैं दूंगी, तो आपको उसकी जो डेरिवेटिव वैल्यू है जो आप डिफ्रेंशिएट करोगे, अभी यहाँ पर जो हम डिफ्रेंशिएट, डिफ्रेंशिएट करना मतलब क्या होता है, डिफ्रेंशिएट मतलब d y upon d x जो हम लिखते हैं, मतलब हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं y को with respect to x, differentiating y with respect to x, x के रेस्पेक्ट में हम, जैसे मैंने यहाँ पर आपको जस्ट दिखाया था कि रेट ऑफ जो अननोन फंक्शन है, rate of change of unknown function with respect to known function x, तो इसको हम बोलते हैं डेरिवेटिव। तो यहाँ पर डिफ्रेंशिएट किया जाता है y को with respect to x, known function से हम उसे, अ, डिफ्रेंशिएट करते हैं, ठीक है। तो यह dy by D x जो होगा वो is equals to constant value का, ये y को हमने क्या किया, डिफ्रेंशिएट, हम मैं यहाँ पर टर्म भी लिख देती हूँ ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो समझने में, और आप, अ, जो एकदम न्यू है, फर्स्ट टाइम जो डिफ्रेंशिएशन के सम्स कर रहे हैं, उनके माइंड में बराबर है कि हाँ इसका मीनिंग क्या है। डिफ्रेंशिएट करना हुआ, डिफ्रेंशिएट दिया हुआ जो फंक्शन है y with respect to x, x के साथ हम उसे डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी इसका मतलब आप उसको किस पैटर्न में, आपका ये जो फंक्शन यहाँ पर दिया हुआ है वो फंक्शन है c, c is the function, तो dy by dx is equals to dy by dx of what, c, bracket में ले लेती हूँ dy by dx of c। तो इसका मतलब हमारे पास जब भी, भी कांस्टेंट को हम डिफ्रेंशिएट करते हैं तो उसकी value will be nothing but zero, उसकी वैल्यू ऑलवेज जीरो आएगी। तो मैं ऐसे जीरो हम किस किस के लिए जीरो लिखेंगे, c is what, आप एग्जाम्पल दीजिए, तो कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपके सामने रख रही हूँ, एग्जाम्पल्स को समझिएगा कि एग्जाम्पल पहला जो है एग्जाम्पल मैंने आपको जैसे दिया y is equals to suppose eighty, y is equals to eighty, इसका मतलब ये जो 80 है ये नंबर्स हैं, नंबर्स हमने सबने सीखे हैं न्यूमरल्स, राइट। तो ये जो नंबर्स है it is nothing but constant, इसे हम कांस्टेंट बोलते हैं, ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं, कांस्टेंट बोलते हैं। तो इसको जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiating यहाँ पर हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, मतलब क्या, हम rate of change of unknown function जो y है उसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, differentiate with respect to x, x के साथ उसे डिफ्रेंशिएट करें तो उसको लिखेंगे कैसे, तो उसको dy by dx, dy by dx, left hand side को भी डिफ्रेंशिएट करना है एंड राइट हैंड साइड को भी डिफ्रेंशिएट करना है। तो पैटर्न इस तरीके से लिखा जाएगा, dy by dx is equals to both the sides को differentiating with respect to x both the sides, तो dy by dx of what, dy by dx मतलब ये y का वैल्यू क्या है यहाँ पर 80 है, तो 80 को ब्रैकेट में जस्ट लिखा, अंडरस्टैंड करने के लिए देखिए ब्रैकेट में लिखने के बाद में अब dy by dx of 80 will be what, yes it will be 0। तो dy by dx यहाँ पर जो डिफ्रेंशिएट किया हमने 80 को, तो उसकी वैल्यू क्या आई, 0 आई। तो आपका जो फाइनल, ये तो छोटे छोटे जस्ट आपको इन, इन कॉन्सेप्ट्स को समझ लिया तो इजीली आप जो है वो सम्स जो है वो आराम से कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, बिलीव मी, ठीक है। सेकेंड जो formula, मैं यहाँ पर एक दो एग्जाम्पल आप लोगों को और दे देती हूँ। ये y is equals to eighty को डिफ्रेंशिएट किया तो हमें वैल्यू क्या मिला, 0 मिला। अभी अगर आ, कोई सोचेगा मिस अगर y is equals to miss question में दिया है सिक्स रेस टू सिक्स तो वैल्यू क्या होगी, तो अगेन अगर y raise to y is equals to six raise to six आया, सिक्स रेस टू सिक्स आया, तो अगेन हम क्या कर रहे हैं, ये कांस्टेंट है, ये क्या है, कांस्टेंट है, और कांस्टेंट को जब हम डिफ्रेंशिएट करते हैं, कांस्टेंट को जब हम डिफ्रेंशिएट करते हैं तो उसका जो आंसर आएगा वो जीरो ही आने वाला है। तो जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे, यहाँ पे मैं कर देती हूँ डी वाई बाय, अभी मैं वापस डिफ्रेंशिएट डिफ्रेंशिएट नहीं लिख रही हूँ, d y by d x is equals to six, d y by d x मतलब d upon d x of six raise to six, उसकी वैल्यू आएगी जीरो। किसी को ऐसे होगा ओके मिस कुछ कुछ चीज हमने देखी है कि ई के ऊपर पावर सिक्स ऐसे हमने देखा है तो उसको हम जीरो लिखते हैं, y is equals to e raise to suppose five दिया है, तो यहाँ पर ये जो e है, e is the base and ये e क्या है, तो e is an irrational number, e is nothing but e is an irrational number है, इरैशनल नंबर है। ये क्या होता है, ये बेस है, this is called base, e is a base and five is what, power. ये इंडाइसेस में अपने स्टडी किया है, इंडेक्स इंडाइसेस में, ठीक है। तो इरैशनल नंबर है एंड इरैशनल नंबर वो उसके जो वैल्यू होती है वो यहाँ पर, अ, लॉगरिथम के हिसाब से उसकी वैल्यू 2.718 जो आपको काम में आने वाला नहीं है। और इसका जो ग्राफ बनता है वो कर्व, कर्व शेप का रहता है, it's a curve, graph is curve. Okay, now इसकी जो डिफ्रेंशिएटिंग, डिफ्रेंशिएट करने पे इसकी वैल्यू जो आएगी d y by d x of d upon d x of what e raise to 5 will be 0। तो इसकी वैल्यू भी आपको 0 लेनी है। फिर ये तो हम सिंगल सिंगल कॉन्सेप्ट को पहले समझ रहे हैं, और एग्जाम्पल ले लेते हैं। चलो अभी यहाँ पर अगर आपको बोला y is equals to, अभी आप बोलोगे मीन्स 2 डिजिट नंबर रहने दो या 3 रहने दो या 4 रहने दो, 5 रहने दो, अगर आपको ओनली कांस्टेंट मिल रहा है मतलब आपको न्यूमरल्स दिखाई दे रहे, only numerals without any variable. Variable क्या होता है, एक्स वाई जेड, ये सब क्या वेरिएबल काउंट करते हैं हम लोग मैथ्स में, अलजेब्रा में आप लोगों ने सीखा है। तो अभी हम d y by d x of e raise to 5 हमने 0 निकाला तो फिर वैल्यू 0 आएगी। तो फिर नेक्स्ट जैसे एग्जाम्पल हमने लिया और इस पे बेस्ड एक सम भी करेंगे हम, y is equals to, अगर हमारे पास y is equals to log, this is called log, logarithm, okay, log, logarithm function, uh, यहाँ पे लॉगरिथम फंक्शन है नहीं है, इसके साथ में कांस्टेंट हमें दिखाई दे रहा है। यहाँ पे लॉग ऑफ, मान लो हमने लिखा log ऑफ 10, लॉग ऑफ 10, तो लॉग ऑफ 10 हो या फिर आपको बोला एक और एग्जांपल लेते हैं, y is equals to log of a, y is equals to log of a, तो इनकी वैल्यूज डिफ्रेंशिएट करने पे इनकी वैल्यू क्या आएगी, तो dy by dx is equals to d upon dx of what, log 10, bracket में लिख लेते हैं, will be is equals to 0, इसकी वैल्यू 0 ही आने वाली है क्योंकि इसके साथ कांस्टेंट है। ये जो फंक्शन ऑफ एक्स है यहाँ पर इसको हम function of y is also called as function of x, तो फंक्शन ऑफ एक्स है तो यहाँ पर function of x is equals to log 10 अगर आपको दिया है, ठीक है, लॉग 10 दिया है, तो यहाँ आपका ये जो log 10 is a constant, 10 is a constant, तो इसकी जो वैल्यू है वो हमें 0 ही लिखनी है। कांस्टेंट अगर है तो उसकी वैल्यू हम क्या लिखेंगे, 0 ही लिखेंगे। तो यहाँ पर सेम इसके साथ dy by d x of d upon d x of log a, and a is what here, a is constant, a को यहाँ पर हम कांस्टेंट कंसीडर करते हैं, a is nothing but constant, so इसकी जो वैल्यू आएगी वो 0 ही आएगी, dy by dx is equals to 0, ठीक है।
डिफ्रेंशिएट करने पे वैल्यू जो है वो ज़ीरो आएगी। ये था आपका पहला formula जो कांस्टेंट को लेकर। तो ये इसी के मैंने कुछ एग्जाम्पल्स आपको दिए formula में, मतलब पहले आपको ये समझना जरूरी कि y is equals to अगर c है, कांस्टेंट है, c is a constant, y अगर आपका फंक्शन ऑफ y जो है वो कांस्टेंट है, that is y is equals to function of x is equals to आपको c दिया है, y is nothing but function of x is equals to c दिया है, तो आपकी वैल्यू जीरो आएगी। एंड कुछ एग्जाम्पल्स मैंने जो है आपको दिखाए, तो आप इसके जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। नाउ नेक्स्ट हम जाते हैं सेकेंड, अ, जो एक formula है, हम एग्जाम्पल्स के साथ जो है फॉर्मूलाज को समझेंगे ताकि बाद में जब आप कंपाइल कर कर पूरा सा आपको जो सम आएगा, ये मिक्स आपको सम आएगा, तो वो आप कैसे सॉल्व करेंगे वो आपको आसान हो जाएगा। तो उसका पहले आपको कॉन्सेप्ट को समझना जरूरी है। Y is equals to अगर आपको c and function of x इस तरीके से दिया है, इसका मतलब c is what, c is constant, c is what, it is a constant, and constant की वैल्यू आप सभी जानते हो, c is constant zero होती है, लेकिन कब होती है, जब वो अकेला c होता है। अब यहाँ पे आप समझोगे कि हमेशा c अगर आपको कांस्टेंट दिखाई दे रहा है तो क्या हमेशा जीरो लिखेंगे? नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आपके पास सिंगल कांस्टेंट खाली दिया है, फंक्शन ऑफ एक्स उसका नहीं है, ओनली c दिया है, तो उसकी वैल्यू जो है वो जीरो आती है। F x is what, function, f x function है, ठीक है। तो यहाँ पर जो इसके पहले हमने किया था कि यहाँ पर जो y is equals to function of x is equals to c था, यहाँ पे c कांस्टेंट ही दिया था, वो फंक्शन नहीं है x का, वो खाली c कांस्टेंट है, तो हमने जीरो ले लिया। लेकिन यहाँ अब हम क्या सीखने वाले हैं, हमारे पास y is equals to c into f x, मतलब एग्जाम्पल के साथ इस चीज को समझेंगे, लेकिन पहले लिख लेते हैं कि फंक्शन ऑफ x के साथ अगर कांस्टेंट है तो dy by D x जब आप निकालोगे, डिफ्रेंशिएट करोगे, तो आप इस कांस्टेंट को पहले स्टार्टिंग में कांस्टेंट को लिख लोगे, c को लिख लिया, फिर आप d upon d x of what, function of x को डिफ्रेंशिएट करोगे। C को आप पहले लिख लोगे, वो डिफ्रेंशिएट नहीं होगा, वो एज इट इज रहेगा। यहाँ पे हम इसको जीरो भी नहीं लेने वाले। इस तरीके से अगर हमारे पास y is equals to आता है क्वेश्चन में, तो हम कांस्टेंट को मल्टीप्लिकेशन है c into एफ एक्स, मतलब हम कांस्टेंट को रख लेंगे विदाउट डिफ्रेंशिएट किए हुए, उसकी वैल्यू जीरो नहीं लिखेंगे हम। d upon d x of function of x में नहीं समझ में आ रहा, डाउट हो रहा है, अरे भाई इसमें डाउट वाली क्या बात है, अभी आपको मैं एग्जाम्पल देती हूँ तो आपको ये कॉन्सेप्ट जो है वो समझ में आ जाएगा। आपके सामने एग्जाम्पल रखने पे आपको इजी लगेगा। तो यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको दिया y is equals to, ठीक है, आपको एग्जाम्पल दिया y is equals to twenty x। चलिए y is equals to twenty x, तो यहाँ पर जो फंक्शन ऑफ x है वो x है, function of x is equals to x है, मतलब dy upon d x is equals to d, ये ट्वेंटी हम बाहर रख लेंगे, ट्वेंटी को बाहर रख लिया, डिफ्रेंशिएट नहीं किया जाएगा, d x upon d x, ये पर्पसली मैंने लिया। तो मिस यहाँ पर x अपॉन x आ गया। अब क्या ये और एग्जाम्पल लूंगी, ये एग्जाम्पल समझने के लिए दिया कि भाई ऐसा भी हो सकता है ट्वेंटी एक्स है तो ट्वेंटी एक्स की डिफरेंशिएबल वैल्यू जो है वो ट्वेंटी आएगी। वो कैसे आएगी देखो, कांस्टेंट, ये जो कांस्टेंट है c, इसको हमने रख लिया बाहर, and d upon d x of, हमने क्या किया, d upon d x of x निकालेंगे। तो आपको पता है जब भी, भी आपके पास न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर सेम होता है, ये तो जनरल कॉन्सेप्ट है आप लोगों के लिए कि न्यूमरेटर मतलब जो हम टॉप में लिखते हैं एंड अपॉन हम लाइन के बाद में नीचे जो लिखते हैं वो डिनोमिनेटर। तो जब सेम होता है तो वैल्यू हमारे पास क्या आती है, जैसे मैंने आपसे पूछ लिया कि भाई टेन अपॉन टेन क्या होगा, तो आप बोलोगे मिस वन। तो वैसे d x upon d x क्या होगा, d x upon d x will be one, it is going to be one. So twenty bracket में लिख लेते हैं वन, ट्वेंटी इंटू वन, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी ट्वेंटी। तो d y upon d x is equal to twenty. कुछ और समझने के लिए एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे आपको ले लिया कि y is equal to seven x, y is equal to seven x, तो अब आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया कि dy by d x of seven x will be what, dy by d x of seven x will be seven. अगर आपको बोल दिया कि ठीक है आप और एग्जाम्पल ले लो कि y is equals to, uh, y is equals to minus, y is equals to minus hundred x, क्या ले लिया माइनस हंड्रेड एक्स, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी डिफ्रेंशिएट करने पर dy by d x of d upon d x of minus hundred x, इसकी वैल्यू जो है आ जाएगी माइनस हंड्रेड। आपका x कहाँ चला गया, वो डिफ्रेंशिएट होने पर क्या हुआ, dx अपॉन dx हुआ था, और dx अपॉन dx को जब आप dx upon dx is nothing but जैसे टेन अपॉन टेन का वैल्यू वन होता है वैसे dx अपॉन dx का वैल्यू भी वन होता है। तो इसका मतलब इन जनरल आपको ध्यान में रखना है कि x का जो मैं बाद में आपको एक, अ, स्टैंडर्ड फंक्शन का जो है चार्ट दूंगी तो वो आपको जस्ट आपको स्टडी कर लेना है, वो आपको स्टडी कर लेना है, न, तो आपको दिमाग में रह जाएगा कि हाँ वो बार बार गो थ्रू करोगे तो आपको जो जनरल कॉन्सेप्ट है वो बराबर दिमाग में रहने वाले हैं। तो यहाँ पर माइनस हंड्रेड हम लिखेंगे, ठीक है। नाउ नेक्स्ट उस पे जाते हैं तो ये तो हुआ कि आपके फंक्शन ऑफ एक्स के साथ में जब कोई कांस्टेंट होता है तो कांस्टेंट जीरो नहीं बनता है। ये डिफरेंस आपने यहाँ पर सीखा कि जब ओनली कांस्टेंट है तो differentiable value of function will become zero, लेकिन अगर आपके कांस्टेंट के साथ कोई फंक्शन है तो वो कांस्टेंट आपका जीरो नहीं बनता भाई, वो कांस्टेंट की वैल्यू आप एज इट इज लिखते हो। जैसे ट्वेंटी एक्स है तो आपने, अ, ट्वेंटी इसका आंसर आया, सेवन एक्स है तो उसका आंसर सेवन आया। ओके, अगर आपका, अ, वाई जो है फंक्शन जो है वो माइनस हंड्रेड एक्स है तो उसका आंसर जो है माइनस हंड्रेड आपको लिखना है। तो इस तरीके से हम लिखते हैं। नाउ नेक्स्ट हम, अ, इस पे जाते हैं, नेक्स्ट वैल्यू समझने के लिए। तो नेक्स्ट formula हम लेंगे कि जैसे आपको दिया y is equals to x raise to n, y is equals to x raise to n दिया है, तो यहाँ पर n क्या है, what is n, ये n जो है वो क्या है आपको ध्यान में रखना भाई, n क्या है, तो n is a natural number, n is natural number है। और नेचुरल नंबर किससे बिगिन होता है भाई, जीरो से बिगिन होता है या वन से बिगिन होता है, पहले तो वो ध्यान में रखना है आपको। नेचुरल नंबर जो है वो set of natural number begins with one two one, it's begins with one then two three and so on infinite, ठीक है। तो आपको n आपका जीरो नहीं होना चाहिए, n जीरो होने से वैल्यू जो आती है वो अलग आती है। तो यहाँ पे n जो होगा, अगर आपका n x के ऊपर कोई भी नंबर हो, मान लो अभी आपको उसके एग्जाम्पल दूंगी मैं एक दो, कोई भी नंबर होने दो, एग्जाम्पल देती हूँ तो आपको कॉन्सेप्ट इसका अच्छे से क्लियर होगा। तो y is equals to x raise to n अगर आपके पास है तो आपको उसे डिफ्रेंशिएट करने के लिए dy upon dx is equals to dy by dx of x raise to n है, तो उसकी वैल्यू जो डिफ्रेंशिएबल वैल्यू क्या होगी, ये जो पावर में है, ये जो पावर में n दिखाई दे रहा है उसको पहले आप बिगनिंग में लिख लो आंसर के यहाँ, फिर मल्टीप्लाई का sign that is dot, here dot is nothing but multiplication का साइन। फिर आपका ये जो बेस जो दिया है, this is base, this is called base, ठीक है, ये बेस है एज पर द इंडाइसेस रूल के हिसाब से, और ये क्या है, पावर है, एक्सपोनेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर n into x raise to n minus one, n minus one, ये आपका जो है स्टैंडर्ड फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करने पर वैल्यू आएगी x रेज टू अगर n है, मतलब यहाँ पे अभी एग्जांपल दूंगी कि कौन, कौन, कोई भी नंबर रहने दो, n अगर आपको समझ में आ गया कि n x raise to n है तो उसकी वैल्यू जो होती है differentiable value n into x raise to n minus one, इस तरीके से आपको लेनी है n into x raise to n minus one. तो कुछ एग्जाम्पल्स के साथ हम समझेंगे, जैसे आपको एग्जाम्पल लिया यहाँ पर कि आपका y is equals to, y is equals to आपकी जो वैल्यू है यहाँ पर y is equals to x raise to, x raise to, चलो एग्जाम्पल ले लिया 25 दिया, x raise to 25, x raise to मतलब x के पावर में 25 है। अब इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो इसको डिफ्रेंशिएट जब किया जाएगा, मैं बार बार डिफ्रेंशिएट वर्ड नहीं लिख रही हूँ, यहाँ पर आप लिखोगे d y by d x is equals to d y by d, d y by मतलब y का वैल्यू क्या है यहाँ पे x raise to 25, तो d, d upon d x of x raise to 25। इसको जब आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो वैल्यू यहाँ पे क्या मिलेगी आपको, ये 25 क्या है, here this 25 is the power, तो ये पावर को आपको यहाँ बेस के यहाँ लेकर आना है, इसको कूद कर आना है, ये जंप कर कर, ये जो 25 है वो जंप कर कर बेस के यहाँ पर आकर बैठ जाएगा। फिर हम x लिखेंगे और पावर में 25 माइनस 1 और फिर वो एक कम हो जाएगा, उसने जंप कर लिया तो वो एक कम हो जाएगा, तो 25 into x raise to 25 minus 1, तो ये 25 क्या है, नेचुरल नंबर है, इट्स नेचुरल नंबर, ये नेचुरल नंबर है, तो नेचुरल नंबर में से माइनस वन करना है। पहले तो नेचुरल नंबर कूद कर नीचे आकर बेस में बैठ जाएगा और उसके बाद में जब वो पावर में रहेगा भी तो वो एक, अ, प्रीसीडिंग नंबर के साथ वो बैठेगा पावर में विथ प्रीसीडिंग नंबर। तो यहाँ पर 25 x raise to 24 इस तरीके से आपको लिखना है। तो ये जो डिफरेंशिएबल वैल्यू जो होगी x रेज टू 25 की वो क्या होगी, 25 x raise to 24। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, छोटा सा एग्जाम्पल। जैसे आपको बोला ये एग्जाम्पल, अ, आपको ऐसे इस तरीके से दे दिया, अ, कि x y is equals to x raise to minus ten, चलो दे दिया माइनस टेन, चलो एक वैल्यू माइनस वाली भी सीखनी चाहिए हमें, तो माइनस टेन दे दिया तो उसको डिफ्रेंशिएट कैसे करोगे, तो वही पैटर्न है, d y by d x of what, d upon d x of x raise to minus ten. तो यहाँ पर पावर में जो है, बस इसको थोड़ा सा आपको समझना है, मैं पेज टर्न नहीं करूँ क्योंकि एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिख लिया। तो यहाँ पर पावर में माइनस टेन है, तो ये माइनस टेन कूद कर, ये जो माइनस टेन है वो कूद कर आ जाएगा बेस के यहाँ पर, तो d y by d x of minus ten, ठीक है। फिर आप एक्स लिखोगे, फिर पावर में आप क्या लिखोगे, माइनस टेन और फिर माइनस वन। तो यहाँ पर आपका जो नंबर है आप इस तरीके से इसको लोगे, minus ten raise to minus ten x raise to minus ten minus one, तो इंडेक्स में जो नंबर रह जाएगा वो आपका क्या रहेगा, इंडेक्स में माइनस इलेवन हो जाएगा। यहाँ पर minus ten x raise to minus eleven इस तरीके से आ जाता है। I hope आपको जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ रहा है, कैसे आपको क्या लेना है। और धीरे धीरे जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते जाओगे, आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे वैसे वैसे आपको जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होते जाएँगे, आपको कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है, that is sure, कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। एग्जाम्पल में हम लिखेंगे नेक्स्ट इस तरीके के क्वेश्चंस क्या है, मिक्स होकर आपको ये जो formula है, जैसे ये तो छोटे-छोटे मैं उसके पार्ट्स आपको बता रही हूँ। सेकेंड एग्जाम्पल जो है वो हम इस तरीके से ले लेंगे कि भाई टेन आपको दिया है y is equals to x raise to आपको यहाँ पर दे दिया सपोज टेन, टेन दे दिया, तो अब तो आपको समझ में आने लग गया कि differentiable value d y by d x of what आप लोगे d upon d x of x raise to ten. Pattern same आप फॉलो करने वाले हो, आपका जो बेस है वो कूद कर जो है ये जो सॉरी पावर जो है वो कूद कर बेस में आ जाएगा, और फिर बेस एज इट इज मतलब आप एक्स एज इट इज लिखोगे एंड पावर में आप एक प्रीसीडिंग नंबर टेन का प्रीसीडिंग नंबर क्या होता है, नाइन होता है। और अगर आप formula के हिसाब से जा रहे हो कि भाई एक्स रेज टू एन का जो वैल्यू है वो n into x raise to ten n minus one, तो n, n is what here ten, तो टेन माइनस वन हम लेंगे तो जो आंसर आएगा वो x raise, ten x raise to nine, इस तरीके से आपको लेना है टेन एक्स रेज टू नाइन। इसी तरीके से एक और एग्जाम्पल लेते हैं, दो एग्जाम्पल और ले लेते हैं चीज को समझने के लिए। थर्ड मान लो हमने एग्जाम्पल लिया कि y is equals to teacher अगर अंडर द रूट अगर कोई वैल्यू आ गया, जैसे अंडर द रूट x आ गया, तो टीचर हम इसको कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो अंडर द रूट अगर x है तो अंडर द रूट, ये रूट का मतलब क्या होता है कि इंडेक्स के हिसाब से इस रूट का मतलब होता है x के ऊपर पावर हाफ, x के ऊपर पावर हाफ है तो अंडर द रूट x हम लिखते हैं उसको, अगर y के ऊपर पावर हाफ है तो अंडर द रूट y लिखते हैं। तो ये इंडेक्स का रूल है, ये अंडर द रूट मतलब ये हाफ है, स्क्वायर रूट निकालना हुआ स्क्वायर रूट, तो x का स्क्वायर रूट जो होगा वो x रेज टू हाफ होगा, x रेज टू हाफ होगा। तो यहाँ पर इसको कैसे सॉल्व करना, तो इसको जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d y by d x of d upon d x of x raise to half that is equals to, ये जो हाफ है वो बेस में कूद कर आ जाएगा, कूद कर ये बेस में आकर बैठ जाएगा इस तरीके से हाफ, फिर x लिखकर हम उसके ऊपर पावर में हाफ माइनस वन इस तरीके से लेंगे, half minus one, half minus one. अब इसकी वैल्यू कैसे हम निकालेंगे, तो half into x raise to, यहाँ पर आप डायरेक्टली हाफ माइनस वन ऐसे कर सकते हो, नहीं, आपको क्या करना है, इक्वलाइज करना है, डिनोमिनेटर को इक्वलाइज करना है, तो यहाँ पर भी टू आना चाहिए, यहाँ पे टू आना चाहिए, राइट। तो मतलब आप वन को भी मल्टीप्लाई बाय टू करोगे, इसको इक्वलाइज करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वन को भी मल्टीप्लाई बाय वन को मल्टीप्लाई बाय टू करोगे एंड डिवाइड बाय भी टू करोगे। तो वन को multiply by two and divide by two करने से क्या होगा, उसको ओरिजिनलिटी वो चेंज नहीं हुई, क्योंकि इस अगर आपको इसको रिवर्स गाड़ी यहाँ पर लानी है तो आप टू टू को कैंसिल कर कर वापस वन बन सकता है, राइट। तो इसका मतलब हम कैसे इसको इक्वलाइज करेंगे, हाफ माइनस हमें क्या लेना है, one into two upon two. ये मैं पर्पसली डीपली जा रही हूँ, कुछ बच्चे क्या है थोड़ा सा कंटेंट, अ, जो रिवाइज नहीं करते तो हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते कैसे आया। तो half into x raise to half minus अभी आपका टू अपॉन टू हुआ, माइनस टू अपॉन टू। अब आप इस फ्रैक्शन को, ये जो, अ, आपका न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर फॉर्म है, इस न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर फॉर्म को आप क्या कर सकते हो, आप माइनस कर सकते हो। तो half minus two upon two इसका मतलब है आपका half into x raise to, चलो इस टू एंड टू को कॉमन है ना, डिनोमिनेटर कॉमन ले लिया, वन माइनस टू इस तरीके से लिख लिया। ये सब छोटी छोटी क्लास में आपने सेवेंथ में सिक्स्थ में सीखे हैं। तो one minus two upon two ले लिया, वैल्यू क्या आएगी, पर्पसली डिटेल में जा रही हूँ, half into x raise to, बहुत सारे बच्चों को पता भी होगा, वो सोच रहे होंगे मिस आप ऐसे क्यों बता रहे हो, हमें तो आता है, पर कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो लोग थोड़ा सा कंटेंट जो है कंफ्यूज हो जाते हैं, भूल गए हैं, तो उनके लिए x raise to minus half. अभी x raise to minus half इसको आप किस तरीके से किस फॉर्म में लिखोगे, फाइनली इसकी जो वैल्यू होगी डिफरेंशिएबल वैल्यू, वो फाइनली हम एज पर द स्टैंडर्ड, अ, जो फंक्शन, अ, आप सीखोगे, रूल जो मैं आपको एक चार्ट दूँगी तो उसमें आपको वैल्यू है ना half under the root x इस तरीके से दूँगी, half under the root x. जब ये माइनस में है, इसको प्लस में पॉजिटिव बनाना है तो आप इसको क्या, आप इसको जब डिनोमिनेटर में लेके जाओगे और रूट के साथ आप लिख सकते हो कि टू रूट एक्स, मतलब आपका डिफरेंशिएबल वैल्यू जो है d y by d x का जो फंक्शन आपको है अंडर द रूट एक्स, उसको डायरेक्टली हम हाफ टू रूट एक्स ऐसे लिख सकते हैं, half upon two root x, ये इसकी वैल्यू आती है हाफ रूट एक्स, ठीक है, one upon two root x, differentiable value of under the root x की one upon two root x. थोड़ा सा ये वाला जो है वो थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इसके लिए। अब ये इसका इस तरीके से भी आ सकता है भाई आपको, अ, एग्जाम्पल एक और ले लिया कि y is equals to three root x, तो y is equals to three root x लिया है तो मिस इसको हम कैसे लिखेंगे, तो सीधी सी बात है डिफरेंशिएबल वैल्यू जो है आप d y by d x की लिखोगे three upon two root x. बस एक बार ये स्टैंडर्ड पैटर्न आपको याद हो गया कि ये इसका पैटर्न है तो मतलब ये तो कहीं नहीं जाएगा, नहीं तो कांस्टेंट एज इट इज रखना है हमको, कांस्टेंट को तो हमको अलग से एज इट इज रखना है, इसको जीरो भी नहीं बनाना है क्योंकि ये फंक्शन ऑफ एक्स के साथ में है, तो इसको जीरो भी नहीं बनाना है, तो three upon two root x इस तरीके से हम लिख लेंगे वैल्यू, ऐसे आएगा। एक और एक्स को लेकर मैं पहले भी बता चुकी हूँ आपको, अगर आपका Y is equals to x है, इस तरीके से आपको दिया y is equals to x, इसको डिफ्रेंशिएट करने को बोला। यहाँ पे जो फंक्शन ऑफ x है वो x है, फंक्शन ऑफ x जो है वो x है, तो आप जब इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो d y upon d x is equals to d x upon d x इस तरीके से लोगे तो d x upon d x की वैल्यू मैंने आपको जस्ट इससे पहले बताई है। D x upon d x मतलब आप अगर इसको कैंसिल भी मैथमेटिकली आप न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर जब सेम होता है तो वैल्यू क्या होती है, वन होती है। वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो इस तरीके से आप लोगों को ये पैटर्न्स को समझना है। नाउ नेक्स्ट जो हमारा formula है वो होगा, ये, अ, जो चीजें हैं वो इतने डिफिकल्ट नहीं होती, बस खाली क्या है कंटेंट्स को समझने की जरूरत होती है। थोड़ा सा मेहनत करते हैं, कंटेंट समझ जाते हैं, प्रैक्टिस करते हैं और इसका रिजल्ट अच्छा आ जाता है। अ, एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं समझने के लिए कि बाबा मिस अगर y is equals to अगर हमें इस तरीके से दे दिया, अ, कि आ, हमें दे दिया fifteen x raise to five, तो इसको हम कैसे ले, तो ये सेम बात है, यहाँ पे कांस्टेंट जो है वो फंक्शन ऑफ एक्स के साथ में, तो ये कांस्टेंट जीरो तो नहीं होगा, तो fifteen into d y by d x of x raise to five हम लेंगे, तो इसकी वैल्यू अब कैसे बनेगी, अब तो आप स्मार्ट हो गए हो, इसकी वैल्यू भी आप आराम से इजीली निकाल सकते हो। फिफ्टीन इंटू फाइव को ब्रैकेट में लो क्योंकि ये बेस में आ जाएगा कूद कर, ये जो पावर में लिखा हुआ है फाइव वो बेस में कूद कर आ जाएगा, तो ये फिफ्टीन इंटू ऐसे लिख लेंगे five and then x raise to five minus one, तो वैल्यू क्या आ जाएगी फिफ्टीन फाइव का कितना होता है, सेवेंटी फाइव होता है। टेबल से याद है या भूल गए हैं, टेबल आपको याद है या भूल गए हैं, तो सेवेंटी फाइव होता है राइट। तो आप क्या लिखोगे seventy five x raise to आपकी वैल्यू जो है वो फोर आएगी। इस तरीके से आपको लेना है। And here x is nothing but variable, ये वेरिएबल्स होते हैं तो उनकी कोई भी वैल्यू जो है वो जब वैल्यू हमें सब्सटीट्यूट करनी है तब हम कहते हैं यहाँ पे हमें करना नहीं है, हमें डिफ्रेंशिएट कर कर वैल्यू निकालनी है। वो हम जो कॉस्ट फंक्शन वगैरह के मार्जिनल, अ, फंक्शंस के, अ, मार्जिनल वाले इकोनॉमिकल जो सम्स करेंगे डिफ्रेंशिएट के अंदर, डिफ्रेंशिएट इस डेरिवेटिव्स के अंदर, तभी हम उसको सीखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से करना है। नेक्स्ट अब हम आ जाते हैं, तो ये, अ, वीडियो आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है भाई, ताकि उनको भी थोड़ी हेल्प मिल जाए और ये जो कॉन्सेप्ट है वो समझने लग जाए। और आपको भी कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना आपको कैसा लगा, क्या आप चाहते हो कि मैं कंटिन्यू आप लोगों के लिए लाते रहूँ ऐसे वीडियो, अ, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर होते जाएं। फोर्थ जो formula है वो लेंगे हम e y is equals to e raise to x का, y is equals to e raise to x। और यहाँ पर जो e है, e is what here, e is what, e is an irrational number, e is an irrational number, एंड लॉग लॉगरिदम में इसकी जो वैल्यू होती है वो 2.781, वो आपको सब्सटीट्यूट करनी नहीं है, कुछ इस तरीके से होती है, ठीक है। तो इसको जब आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो कैसे करोगे, तो d y by d x of e raise to x, d upon d x of e raise to x, तो ई रेस टू एक्स का जो वैल्यू है वो आपको ई रेस टू एक्स ही लिखना है, ये ई रेस टू एक्स ही आएगा। ई रेस टू एक्स का value same e raise to x, सबसे आसान सबसे इंपॉर्टेंट समझ लो आप एक तरीके से, ये सबसे आसान है कि ई रेस टू एक्स को जब हम डिफ्रेंशिएट करते हैं तो हमें वैल्यू जो है वो ई रेस टू एक्स ही रिसीव होता है, दूसरा हमें कुछ रिसीव नहीं होगा। तो इसके कुछ एग्जाम्पल, सर्टेन एग्जाम्पल्स हम ले लेते हैं। जब ये कांस्टेंट के साथ होता है ई रेस टू एक्स तो वैल्यू क्या लेंगे, तो जैसे एग्जाम्पल मैंने दिया, फर्स्ट एग्जाम्पल हमने ले लिया अ, कि y is equals to आपको eight e raise to x दिया है, तो आप इसको कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे, तो d y by d x of इसकी value eight e raise to x ही आएगी। आप जब इसको डिफ्रेंशिएट करोगे d y by d x of x is equals to d upon d x of eight e raise to x का value as it is same to same आपका वैल्यू आएगा, इसमें कोई चेंजेस आने वाला नहीं है, क्योंकि ये जो है आपका एट तो कांस्टेंट है, तो उसको तो हम क्या करते हैं बाहर ले लेते हैं, जैसे मैंने आप लोगों से बोला कि आप इसको जो है बाहर ले लेते हो और फिर d upon d x of जब आप ई रेस टू एक्स निकालते हो तो that will be your eight e raise to x only. यहाँ पे थोड़ा सा खिचड़ी जैसे लग रहा है, चलो इसको कैंसिल करके लिखते हैं। इसका मतलब है, इसका मतलब है d y by d x is equals to eight into d upon d x of e raise to x, और ई रेस टू एक्स को हमें क्या करना है, as it is e raise to x ही लेना है, इसके डिफरेंशिएबल जो वैल्यू होती है वो सेम होती है। तो आपका d y by d x is equals to eight into e raise to x ही आएगा। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लो अभी इसमें तो मुझे आपको बताने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी कि क्या कैसे करना है ना। तो y is equals to अगर आपके पास है, अ, समझो twenty e raise to x, तो आपका differentiable value of twenty e raise to x का same twenty e raise to x ही आपको लिख लेना है, यही आपकी वैल्यू आएगी। फाइन, नाउ मूव करते हैं नेक्स्ट फिफ्थ, अ, इस पे, अ, formula पे। बाद में इसका चार्ट मैं आपको प्रोवाइड करूंगी पूरा, जिसको आपको बाय हार्ट कर लेना है। ट्वेल्थ में जिन्होंने पढ़ा था उनको तो बाय हार्ट होगा, तो उसको लेकर कुछ बच्चे शेयर करते हैं, हाँ भाई हमने तो ट्वेल्थ में इलेवेंथ में पढ़ लिया था, हमें काफ़ी आसान जा रहा है। तो जिन्होंने नहीं पढ़ा था ट्वेल्थ में ये सब, तो उनको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
सब चीज़ जो है जब समय आता है हम सीख जाते हैं। तो अभी आपका टाइम है भाई, अभी आपको मैथ्स करना है, एक साल की बात है तो पढ़ लीजिए, काम आ जाएगी। ए इज इक्वल्स टू, अगर यहाँ पर वेयर ए, वेयर ए जो है वो कांस्टेंट है, where a is constant, y is equals to e raise to x है, और जहाँ पर ए जो आपका कांस्टेंट होता है दैट इज ए का वैल्यू वन टू थ्री इस तरीके से है, आपके पास नेचुरल नंबर्स है, तो उस केस में जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे ए रेस टू एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d y by d x of a raise d y by d x of a raise to x की जो वैल्यू आएगी डिफ्रेंशिएबल वैल्यू, वो पहले तो ये पूरा का पूरा बेस में बैठा रहेगा, a raise to x as it is बैठा रहेगा, फिर हम इसे लिखेंगे log of a, log a ऐसे लिखा जाएगा इसको, लॉग ए क्या लिखा जाएगा, लॉग ए। डिफ्रेंशिएट जब करते हैं ए रेस टू एक्स को तो इसका स्टैंडर्ड जो फॉर्म है, स्टैंडर्ड फॉर्म इसका रिजल्ट जो आएगा वो a raise to x into log a ऐसे लिखना है। कुछ एग्जाम्पल्स देती हूँ आप लोगों को। एग्जाम्पल जैसे पहला एग्जाम्पल हमने लिया, हमारे पास है y is equals to nine raise to x है, ठीक है, y is equals to nine raise to x है, तो नाइन रेस टू एक्स है तो उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d y by d x of d y by d x is equals to d by d x of what, nine raise to x, तो इसकी वैल्यू जो आएगी nine raise to x into log nine, nine raise to x into log nine. देखिए ये formula आपको याद हो गया तो आप हर एक वैल्यू जब आपका कांस्टेंट बेस में है और पावर में आपका वेरिएबल है constant, a here nine is a constant, तो आपको पहले तो एज इट इज जो क्वेश्चन में दिया है नाइन रेस टू एक्स है तो nine raise to x, seven raise to x है तो आप सेवन रेस टू एक्स लिख लोगे, फाइव रेस टू एक्स है तो आप five raise to x as it is लिख लोगे, और उसके बाद में आप क्या करोगे, जैसे सेवन रेस टू एक्स का वैल्यू जो आएगा वो seven raise to x into log seven, ये डिफरेंशिएबल वैल्यू है। फाइव का डिफरेंशिएबल वैल्यू क्या आएगा तो five raise to x into log five, इस तरीके से आपको ले लेना है। बात समझ में आ रही है आपको? इस तरीके से ये जो वैल्यूज है वो लेनी है, सॉल्व करना है इस तरीके से आपको। यही आपका क्या होगा, पैटर्न होगा सॉल्व करने का। लेकिन अगर अब हम सोचेंगे कि मिस अभी ये तो ऐसे हमने ले लिया, आगे क्या करना है, तो seven x raise to log seven हमने ले लिया। अभी अगर आपको विथ कांस्टेंट इस तरीके से आपको क्वेश्चन आ गया, थोड़ा सा चेंजेस के साथ में, कंफ्यूज नहीं होना है, थोड़े से चेंजेस के साथ में इस तरीके से आपको क्वेश्चन पूछ लिया इस तरीके से मिस, तो ये देखिए ऐसे पूछ, जितने मतलब वैरायटीज आपको पूछ सकते हो वो सारा मैं कवर अप कर रही हूँ, फिर हम इसको कंपाइल किए हुए सम्स को करने वाले हैं। तो ये सारे अलग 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 पहले इनकी प्रैक्टिस कर लेनी है आपको। तो जैसे दूसरा एग्जाम्पल जैसे हमने लिया कि y is equals to आपके पास जो है फाइव in the bracket four raise to x इस तरीके से। तो इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो कैसे करोगे, तो d y by d x of five को एज इट इज बाहर रहने दो, आ, क्योंकि ये कांस्टेंट है, it is constant, separately constant है, इसके पावर में कुछ नहीं है, ठीक है। तो इसको एज इट इज ऐसे लिख लिया five, then d y d upon d x of what four raise to x को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वैल्यू आएगी five into five into four raise to x into log four. समझ में आ रहा है? फाइव को एज इट इज लिख, फाइव को एज इट इज रहने दिया, फोर रेज टू एक्स को हम क्या लिखेंगे, एज इट इज पहले तो लिख लेंगे, इसको दो टुकड़े लिखा जाता है डिफ्रेंशिएट करने पे, पहले तो एक बार इसको बिना चेंजेस एज इट इज लिख लो, उसके बाद इसका डिफ्रेंशिएट कर कर लॉग फोर आएगा। तो ये जो वैल्यू है ये डिफ्रेंशिएबल वैल्यू है, फोर रेज टू एक्स की differentiable value four x into log four. अगर यहाँ पर एक और एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, जैसे दे दिया कि y इज इक्वल्स टू आप लोगों को दे दिया होता ten in the bracket three raise to x दे दिया होता, ठीक है। तो अब इसकी डिफरेंशिएबल वैल्यू क्या होती है, तो d y by d x is equals to d upon d x of what, ten को बाहर एज इट इज ले लो एंड थ्री पावर में एक्स है उसको आप डिफ्रेंशिएट करोगे थ्री पावर एक्स में, थ्री पावर में एक्स है तो टेन इंटू आप लिखोगे three raise to x as it is लिखा एंड फिर लॉग थ्री, फिर ये जो पावर का एक्स है वो उड़ जाता है, लॉग के यहाँ पर हम नहीं लगाते लॉग थ्री, इस तरीके से लिखना है। आई होप बात जो है वो समझ में आ रही है। एक, जो नॉर्मल formula एक और करेंगे, फिर हम रूल जो है वो सीखेंगे। इतने आपने अच्छे से कर लिया तो आपको कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। अभी सिक्स्थ जो फॉर्म एग्जाम्पल है वो y is equals to log x, अगर आपके पास आता है क्वेश्चन में y is equals to log x, तो इसका formula, इसके लिए आप क्या करोगे, तो जब आप इसका d y by d x करोगे, मतलब आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे, तो आप d upon d x of log x की जो वैल्यू होगी वो आपकी वन अपॉन एक्स होगी। आपको क्या लिखनी है, वन अपॉन एक्स लिखनी है। एग्जाम्पल कर लेते कुछ कि मैं जैसे एग्जाम्पल हमने लिया कि ए पहला एग्जाम्पल कि y is equals to seven log x है, चलो साथ में एक कांस्टेंट भी रख लिया, तो कांस्टेंट को तो क्या करना है, जब आप डिफ्रेंशिएट करते हो, जब कांस्टेंट किसी वेरिएबल के साथ होता है, ई रेस टू एक्स के साथ होता है, लॉग एक्स के साथ होता है या एक्स के साथ होता है, तो कांस्टेंट की वैल्यू जीरो नहीं बनती। जब कांस्टेंट एकदम अकेला बिना किसी वेरिएबल के साथ है तभी हम, जैसे कि y इक्वल्स टू एटी, तब हम जीरो लेते हैं। अगर हमारे पास किसी वेरिएबल के साथ में या ई रेस टू एक्स के साथ है या लॉग के साथ है तो उसको जीरो नहीं लिखते, तो यहाँ पे सेवन को हम जीरो नहीं लिखने वाले हैं, सेवन एज इट इज रहेगा। Then d y by d x of log x जो होगा तो उसकी वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन एक्स होती है। तो यहाँ पर सेवन इंटू ब्रैकेट में लिख लो चाहे वन अपॉन एक्स, तो आपकी जो वैल्यू आ जाएगी वो सेवन अपॉन एक्स आ जाएगी।
इस तरीके से आपको ले लेना है। एक और एग्जाम्पल इसका ले लेते हैं। सेकेंड एग्जाम्पल जो है y is equals to मान लो सेवनटीन लॉग एक्स है, ठीक है। तो 17 को आप एज इट इज रहने दोगे तो d y by d x is equals to 17 into आप d upon d x of log x, that is nothing but 17 into 1 upon x, that is nothing but 17 upon x। इस तरीके से हमें लिखना है। ये तो ये जनरल, अ, जो चीजें हैं जो आपको याद रखनी है। तो अभी इसको हम जस्ट इसको एक पैटर्न में भी हम इसको सीख लेते हैं कि भी आप जो फंक्शंस आपको दिए होंगे, हाँ, तो उसको आप कैसे, आप ये टेबल जो है वो याद कर लेना है आपको। अभी टेबुलर फॉर्म में एज ये तो मैंने एग्जांपल्स देके आपको समझा दिए, अब आपको टेबुलर फॉर्म में मैं दे देती हूँ, अ, सम स्टैंडर्ड फंक्शंस जो है उसके डेरिवेटिव्स क्या होंगे। तो डेरिवेटिव्स ऑफ, क्योंकि अब आपको ये स्टैंडर्ड फंक्शंस समझने में, अ, ज़्यादा आसानी होगी, नहीं तो विदाउट एग्जाम्पल्स फिर वो कन्फ्यूजन्स होते हैं। Derivatives of some standard function, इनको याद ही कर लो आप। आप अपने खुद के एग्जाम्पल्स ले लेके भी अभी सबको समझ लो कि भी हाँ ये फंक्शन कहाँ पे यूज होगा, कैसे यूज होगा, ठीक है ना। तो आप लिखोगे यहाँ पर फंक्शंस का मतलब क्या है भाई, फंक्शंस मतलब जैसे आपको y is equals to function of x दिया है, ठीक है, और उसको डिफ्रेंशिएट करने बोला है, मतलब डेरिवेटिव्स निकालने बोला है, derivatives that is d y by d x करने बोला है, या फिर इसको हम बोलते हैं और इसको एफ डैश एक्स भी बोला जाता है। Function, derivative function of x जब आपको करना होता है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले आप को एक एग्जाम्पल दिया मैंने, जैसे एग्जाम्पल मतलब फंक्शन का कि के आपके पास के है मतलब कांस्टेंट, तो कांस्टेंट खाली अकेला कांस्टेंट है तो उसकी वैल्यू हमने क्या सीखी, जीरो निकलता है। सबसे पहला जो एग्जाम्पल हमने किया था उसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, राइट। सबसे पहले हमने वही किया, जहाँ पे जैसे y is equals to eighty है तो हमने क्या लिखा, उसकी वैल्यू जीरो लिखी है। फिर सेकेंड जो है वो हम कांस्टेंट के साथ में x की वैल्यू निकालना सीखते हैं, x तो हमने वन, x का वैल्यू जो x अपॉन x जो डेरिवेटिव फंक्शन ऑफ x है वो अगर x है तो d y, d x upon d x जो है वो वैल्यू क्या आती है, वन आती है। तो सेकेंड यहाँ पर स्टैंडर्ड जो फंक्शन है वो हम लिख लेंगे। अगर आपके पास ओनली x है, वेरिएबल में ओनली x है तो आप उसकी वैल्यू क्या लेने वाले हो, वन लेने वाले हो। फिर थर्ड यहाँ पर under the root x, under the root x है तो आप क्या लिखोगे, तो आपको जस्ट मैंने बोला याद रख लो one upon two root x लिखोगे, one upon two root x लिखोगे।
One upon two root x. फिर आप फोर्थ यहाँ पर कि अगर आपके पास वन अपॉन एक्स है तो आप क्या लिखोगे, वन अपॉन एक्स है तो आप क्या लिखोगे, तो उसका भी मैंने आप लोगों से बताया कि वही वन अपॉन एक्स अगर आपके पास है, ये शायद इसका एग्जाम्पल हमने सॉल्व नहीं किया, अगर आपके पास वन अपॉन एक्स है तो उसकी वैल्यू जो आती है वो minus one upon x square आती है। अभी ये क्यों minus one upon x square कैसे आएगी, तो देखो हमने अभी ये प-, अ, डिनोमिनेटर में एक्स है, तो डिनोमिनेटर में एक्स है तो इसको आप x raise to, x raise to आप जैसे माइनस वन ले गए, ठीक है, तो पावर में आपका क्या आ गया, माइनस वन आ गया। पावर में हम क्या करें, इस वन अपॉन एक्स को लिख रहे हैं, one upon x can be written as x raise to minus one, तो इसकी जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, ये इंडेक्स में क्या दिया है आपको, माइनस वन दिया, तो आप माइनस वन को पहले यहाँ पर लिख लोगे, ये कूद कर नीचे आ जाएगा, बेस में आकर बैठ जाएगा, ठीक है। फिर x raise to minus one raise to minus one, यहाँ माइनस वन इज एन, तो माइनस वन माइनस वन मिलकर क्या हो जाएगा, minus two, minus one x raise to minus two हुआ, राइट। तो जो वैल्यू आ जाएगी वो आएगी माइनस वन अपॉन, अब इसको आप जब बेस में लेके जाके इसको पॉजिटिव कर दोगे, पॉजिटिव कर दोगे तो ये इंडेक्स को पॉजिटिव बनाने के लिए एक्स रेज टू टू लिखोगे, तो वन अपॉन एक्स की जो डेरिवेटिव वैल्यू होती है वो minus one upon x square होती है। क्या होती है, minus one upon x square. तो आपको इसको minus one upon x square लिखना है। ये, अ, छोटी-छोटी चीज़ें जो है वो बहुत, अ, काम की है, आपको ध्यान में रखनी है और इन पैटर्न्स को आपको सीखना है। हमने जो, अ, प्रीवियस इसके पहले भी इसका एग्जाम्पल किया है, वन अपॉन एक्स फॉर्म में नहीं किया, लेकिन मैंने ये एग्जाम्पल जो आप लोगों को बताया था कि, अ, जब आपका x raise to minus ten है तो इसका मीनिंग यही होता है ना कि one upon x raise to ten, right. तो one upon x raise to ten का, अ, जो फॉर्म है, दूसरा वर्जन जो है वो x raise to minus ten है। तो ये जब हमने सॉल्व किया तो हमारे पास वैल्यू जो आई थी वो क्या आई थी, minus ten x raise to minus eleven आई थी। तो minus ten x raise to minus eleven को हम minus ten upon x raise to eleven इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं, minus ten upon x raise to eleven, ठीक है। तो वही चीज ये formula वन अपॉन एक्स आपको सेट करना है कि वन अपॉन एक्स जो होता है that is nothing but minus only one upon x है तो minus one upon x raise to two. तो ये पैटर्न यही होता है, सॉल्व करने का तरीका यही होता है। जब आप एक्स रेज टू कौन से वाले formula के हिसाब से आप इसको जब सॉल्व करते हो, जब आपके पास ये जो फिफ्थ formula मैं दे रही हूँ ना, एक्स रेज टू एन है, मतलब आपके पास एक्स रेज टू एन है तो आप इसको कैसे सॉल्व करते हो, तो n into x raise to n minus one. तो ये यहाँ पर भी अप्लाई होता है, यही सेम चीज अप्लाई हुई है। पर वन अपॉन एक्स के लिए आप डायरेक्ट बाय हार्ट कर सकते हो, ओनली वन अपॉन एक्स है तो आप minus one upon x raise to two ले लोगे। लेकिन अगर आपके पास, अ, पावर में एक्स की पावर में अगर बड़ा नंबर है तो आप उसको सॉल्व कर कर चेक करोगे, मतलब आप उसको इंक्रीज करना पड़ेगा, आपको इंडेक्स को, इंडेक्स नंबर को इंक्रीज करना पड़ेगा। उसकी जो इंडेक्स है वो इलेवन बन जाती है, पॉजिटिव इलेवन। और, अ, जो पहले जो ओल्ड, अ, पावर है वो माइनस टेन है, वो as it is minus ten, minus ten upon x is to eleven हमने लिखा। तो यहाँ पर भी हमने क्या किया, ये पुरानी पावर क्या बनी थी इसकी, इसकी पुरानी पावर है माइनस वन, माइनस वन है तो उसको minus one upon x is to एक नंबर बढ़ाकर सक्सीडिंग नंबर हम लिखते हैं, तो एक्स इज टू टू हम डिनोमिनेटर में लिखते हैं। नाउ नेक्स्ट जो formula है सिक्स्थ, जो आपको स्टैंडर्ड फंक्शन के फॉर्मूलाज आपको ये याद रख लेना है, इसको कैसे हम सॉल्व करते हैं, डेरिवेटिव, अ, इसकी वैल्यू क्या आती है, ठीक है। तो next a raise to, a raise to n, a raise to x, sorry n नहीं लिखेंगे, ए रेज टू एक्स है तो ए रेज टू एक्स को हम क्या लिखेंगे, a raise to x into log a, log a ले लेंगे, a raise to x into log a हमें ले लेना है, ठीक है। Now next seventh, e raise to x है तो उसकी डिफरेंशिएबल वैल्यू क्या होगी, ई रेज टू एक्स ही आएगी, e raise to x, e raise to x का हम ई रेज टू एक्स लिखेंगे। एंड अगर हमारे पास लॉग एक्स है तो उसका डिफरेंशिएबल वैल्यू क्या आएगा, वन अपॉन एक्स लेना है हमें, क्या लेना है, वन अपॉन एक्स। और इनको मैं आपको एग्जाम्पल्स के साथ बता चुकी हूँ, ये सब हम एग्जाम्पल्स के साथ कर चुके हैं। अभी आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है या नोट डाउन करना है तो फटाफट नोट डाउन कर लीजिए, कॉन्सेप्ट्स को समझते हुए। एग्जाम्पल्स तो हम सॉल्व कर चुके हैं इसके आगे हम कंपाइल्ड वे में जो पूरे कंप्लीट सम हम सॉल्व करेंगे उस टाइम पर हम फिर से जब, अ, रिकलेक्ट करेंगे तो हमें ये चीज़ें याद आ जाएगी। अब हम रूल्स हैं, अ, जो पहला जो है हम, अ, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन रूल वाले सम, सम्स ही करने वाले हैं, तो वो हम जो है नेक्स्ट, अ, वीडियो लेक्चर में करेंगे। तो आज खाली आप इतना सा प्रैक्टिस करके रखो, जब, अ, नेक्स्ट, अ, इसमें हम एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन के रूल के साथ में हम कुछ एग्जाम्पल सम्स भी सॉल्व करेंगे जो कि बेस्ड ये इस तरीके से डिफ्रेंशिएट करने वाले कंपाइल्ड वे में सम होगा, तो उसी, इसी पे बेस्ड आपके सोल्यूशन होंगे। तो ये मिक्स्ड आएँगे क्वेश्चन में प्लस माइनस के साथ। तो तब तक के लिए ये प्रैक्टिस करके रखिए। एंड कैसा लगा आपको लेक्चर कमेंट करके बताइएगा। आगे मुझे ऐसे लेक्चर्स लाते रहने चाहिए क्या, आपके लिए यूजफुल है क्या, वो भी बताइएगा। और अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you very much, God bless you all dear students.